दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप कोई भी खराब background वाले फोटो को उसके background को काफ़ी आसानी और काफ़ी जल्दी कुछ ही सेकेंडों में आप उसके background को चेंज कर पाएंगे। चलिए दोस्तों, उस वेबसाइट का नाम है picwish. जी हाँ दोस्तों, picwish एक ऐसा वेबसाइट है, मान लीजिए अगर आपका कोई फोटो का background खराब आया हुआ है और आप उस खराब background के कारण कहीं भी सोशल मीडिया ऐप या किसी भी शेयरिंग ऐप पे आप उसे शेयर नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उसका background ही बहुत खराब है, तो इस वेबसाइट की मदद से आप उसके background को काफ़ी आसानी से और कुछ ही सेकेंडों में उसके background को चेंज कर पाएंगे। आप उसे प्लेन background भी दे सकते हैं या फिर कोई भी सीन download करके उसके background में सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए मैं आपको बताता हूँ किस तरह से picwish website के द्वारा किसी भी खराब background वाले फोटो का background किस तरह से चेंज किया जाता है। इसके लिए मैं आप, आपको अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे लेकर चलता हूँ और स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ किस तरह से आप खराब background वाले फोटो का background कुछ ही सेकेंडों में कितनी जल्दी से चेंज कर पाएंगे।
तो किसी भी इमेज का background चेंज करने के लिए आपको अपने मोबाइल या फिर कंप्यूटर में कोई भी एक ब्राउजर को ओपन करना होगा। तो चलिए मैंने यहाँ से अपना क्रोम ब्राउजर को ओपन किया है। सर्च के ऑप्शन में आपको picwish सर्च करना पड़ेगा। जैसे आप picwish सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहला जो ऑप्शन दिखेगा picwish online background remover hundred percent free. Simply आपको इस पे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सबसे पहला एक ऑप्शन दिखेगा जो कि अपलोड इमेज का ऑप्शन दिख रहा है। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप जहाँ पे भी अपने फोन या फिर कंप्यूटर में जहाँ पे भी आप फोटो को सेव कर रखे होंगे उस जगह पे आपको चले जाना है और फोटो को सिलेक्ट करके यहाँ से सिंपली आपको ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर इमेज अपलोड होना स्टार्ट हो गया है। देख सकते हैं आप, अपलोड इमेज है, ये हंड्रेड परसेंट होने के बाद ही ये ओपन होगा। तो चलिए इसे हंड्रेड परसेंट होने देते हैं। तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट होने के बाद ये देखिए ऑटोमेटिक ये background को रिमूव कर दिया है। पहले मेरा background ऐसा था, अब ये background को बिल्कुल रिमूव कर दिया है। अब चलिए मैं इस background में कोई और अलग फोटो को लगाकर देख लेता हूँ जो मेरा कट हुआ है। चलिए मैं यहाँ आपको सिंपली यहाँ पे एक background का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली इस पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ढेर सारे कलर्स देखने को मिल रहे होंगे, प्लेन वॉलपेपर। तो आप प्लेन वॉलपेपर को भी सिलेक्ट करके लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे दो तीन कलर मैं सेलेक्ट करके आपको दिखा रहा हूँ। इस तरह से आप background प्लेन वॉलपेपर भी लगा सकते हैं। अगर आप कोई फोटो या फिर कोई background ऐसा download किए हुए हैं जो कि आप लगाना चाहते हैं तो सिंपली आपको इमेज के ऑप्शंस पे आना होगा। उसके बाद यहाँ पे प्लस के आइकन आपको दिख रहा होगा, यहाँ प्लस के आइकन पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, आपने जो भी फोटो या फिर background इमेज को download कर रखा है उसे सेलेक्ट करके आपको सिंपली ओपन करना होगा। जैसे आप ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं मेरा background बिल्कुल चेंज हो गया है।
चलिए मैं एक और आपको background चेंज करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने इस फोटो को सिलेक्ट किया है, उसके बाद यहाँ से ओपन कर देता हूँ। तो देख सकते हैं आप बहुत ही आसानी से ये background चेंज हो जा रहा है। अब अगर आप इसे download करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में एक ऑप्शन दिख रहा होगा जो कि download का एक ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप, आपके पास download का ऑप्शन आ गया है। एक एच डी में आया है और एक नॉर्मल में आया है। आप जो चाहे वो download कर सकते हैं। तो चलिए मैं download करके दिखा देता हूँ। तो सिंपली यहाँ से आप देख सकते हैं नीचे में download होना स्टार्ट हो गया है। हंड्रेड परसेंट होने के बाद आप इसे ओपन करके देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसे अब ओपन करके आपको दिखला देता हूँ। दोस्तों ये मेरा फोटो download हो गया, मैं इसे आप ओपन करके दिखला देता हूँ आपको। देखिए ये फोटो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट download हो गया है। तो अब मैं इसे यहाँ से क्लोज कर देता हूँ।
I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट कीजिएगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ फिर अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।